आपका हमारी Atma Academy चैनल में स्वागत है, पुनः स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं कि अगर किसी el.dipole को किसी electric field के अंदर रोटेट कर दिया जाए तो हमको कितना वर्क करना पड़ेगा और क्यों करना पड़ेगा। ठीक है, जरा समझिएगा। अगर हम बात करें किसी एक्सटर्नल electric field की, किसी बाह्य वैद्युत क्षेत्र के बारे में बात करें, ये एक एक्सटर्नल electric field है, ठीक है, और इसके अंदर एक dipole रखा हुआ है। dipole हमने बताया था वैद्युत द्विध्रुव, जिसमें एक पॉजिटिव चार्ज होता है, एक निगेटिव चार्ज होता है। एक dipole इस प्रकार से रखा हुआ है ए बी, ये माइनस क्यू चार्ज है और ये प्लस क्यू चार्ज है, और इसके बीच की दूरी कितनी हम मान लेते हैं टू एल। डायग्राम जरा क्लियर बनाइएगा, हमारी राइटिंग थोड़ा गंदी है, फिर भी मैं थोड़ा साफ बना रहा हूं, ठीक है। और हमने माना कि ये जो dipole है ये electric field से थीटा एंगल बनाते हुए रखा हुआ है, यहां मान लो, कहीं भी मान लीजिए, ठीक है। जरा समझिएगा, जब electric field आपके सामने आया तो एक बात आपके दिमाग में पहले से आ जानी चाहिए कि electric field कैसे बना होगा। ये बनाना नहीं है आपको डायग्राम में, केवल ये पर्दे के पीछे ऐसा कुछ है कि यहां पे एक पॉजिटिव चार्ज रहा होगा और ये प्लस से दूर की ओर एक electric field रहा होगा, यहां एक निगेटिव प्लेट रही होगी, electric field negative की ओर रहा होगा। अगर दोनों प्लेटें हैं तो electric field plus से दूर माइनस की ओर रहा होगा, ठीक है। तो जब प्लस क्यू चार्ज इस electric field में रखा है तो प्लस क्यू में किधर की तरफ फोर्स लगेगा? एक फोर्स लगेगा क्यू ई। हमने बताया था electric field का formula F upon Q, Q बोले या क्यू नॉट बोले, <coughs> जिस चार्ज को आप मूव करा रहे हैं, यहां क्यू को हम रखे हुए हैं, तो एफ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, क्यू ई। यानी अगर electric field में कोई चार्ज क्यू रखा जाता है तो उस पर फोर्स क्या लगता है, क्यू इंटू ई। इसकी डायरेक्शन क्या होगी, प्लस से प्लस पे जो लगेगी वो electric field की डायरेक्शन में लगेगी। क्यों लगेगी, जरा ध्यान, ध्यान से देखिएगा, ये पॉजिटिव चार्ज प्लेट है, ये नेगेटिव प्लेट है, तो इस प्लस को कौन घसीटेगा अपनी तरफ, नेगेटिव, या पॉजिटिव अपने से दूर करेगी। ये आपके याद करने के लिए है, एग्जाम में इसका डायग्राम नहीं बनाएंगे, केवल आपकी जानकारी के लिए है कि प्लस पे हम जो फोर्स दिखाएंगे क्यू ई, वो किधर दिखाएंगे, electric field की डायरेक्शन में, और माइनस पे दिखाएंगे क्यू ई अपोजिट डायरेक्शन में। आप plus Q E minus Q E कर सकते हैं या केवल डायग्राम से ही मालूम हो गया। मतलब आप कहेंगे कि अगर कोई dipole है और electric field की डायरेक्शन से थीटा एंगल बनाते हुए रखा है तो a force QE will act at minus Q and plus Q charge, direction is shown in the figure. जब ये फोर्स लगेगा तो ये दोनों फोर्स करेंगे क्या, ये इस प्लस क्यू चार्ज को इधर की ओर घसीटेंगे, ध्यान से देखिए, और ये इधर घसीटेंगे, यानी इसको रोटेट करने की कोशिश करेंगे, यानी इस dipole पर एक टॉर्क लगेगा, torque acting on the dipole. पहले तो डायग्राम के बारे में लिखेंगे थोड़ा सा। Torque acting on the dipole, क्या होगा torque? Tau is equal to, torque का फॉर्मूला क्या होता है? ये दोनों कपल है, इक्वल और अपोजिट फोर्सेस हैं, तो उनमें से एक फोर्स और इनके बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस। देखिए ध्यान से, ये क्यूई फोर्स है, ये क्यूई फोर्स है, दोनों कैसे हैं? दोनों ऐसे पैरेलल है, दोनों कैसे हैं? ऐसे पैरेलल है। तो इनके बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होगी? ये होगी जाकर के, ठीक है। इसका नाम दे दो सी, ये 90 डिग्री है, यानी कि क्या होगा? क्यूई इंटू बीसी, ये तो टॉर्क होगा। जरा इस टॉर्क को मैं समझा देता हूं। देखिए टॉर्क होता क्या है, हमने बचपन से मुझे पढ़ाता, पढ़ा, पढ़ाया गया है कि force into distance of perpendicular distance from the axis of rotation. Actually में टॉर्क है किस लफड़े का नाम क्या है, देखिए ध्यान से। किसी बॉडी को अगर फोर्स आपने लगाया और उसको लीनियर डिस्प्लेस कर दिया तो वो फोर्स है, ठीक है। और किसी बॉडी पे फोर्स लगाया और उसको रोटेट कर दिया आपने तो वो टॉर्क है। जैसे आपने किसी को बताया कि मारेंगे बहुत तेज से खड़बड़ा के गिर जाओगे आगे ऐसे, तो ये क्या मारेंगे, ये फोर्स है। और किसी कहते हैं एक कंटाप मारेंगे तो खोपड़ी घूम जाएगी, तो वो जो कंटाप मार रहे हैं, वो खोपड़ी घुमा रहे हैं, वो क्या है, वही टॉर्क है। अब हिंदी में कहोगे I will apply the torque on your head, तो वो डरेगा नहीं, इसलिए अब हिंदी में ऐसे कह देते हैं हम, फिजिक्स की भाषा में नहीं कहते। तो टॉर्क का मतलब होता है जब कोई बॉडी कहीं रोटेट करने के लिए फोर्स लग रहा हो तो उसी को टॉर्क कहते हैं, ठीक है। तो Q into E torque हो गया। देखिए अब इसको निकालें कैसे, इस ट्रायंगल में अगर साइन थीटा लगा दें तो आएगा perpendicular BC upon hypotenuse AB, तो बीसी की वैल्यू क्या निकलेगी, एबी साइन थीटा, और एबी की लंबाई कितनी है, टू एल, तो आएगा टू एल साइन थीटा। ये डायरेक्ट कर दोगे, वो केवल समझाने के लिए, अपने के लिए है, एग्जाम में नहीं करना है आपको। तो टू क्यू एल अलग कर दो इंटू ई साइन थीटा, इसके बारे में आपको जानकारी है, पी होता है तो पीई साइन थीटा। तो ये टॉर्क एक्ट कर रहा है, ये आपको पीछे पढ़ाया गया है। Torque acting on the dipole आपने पहले से पढ़ रखा है, ठीक है। अब जरा देखिएगा, अब हमको वर्क डन निकालना है, ठीक है। तो वर्क का फॉर्मूला होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। कौन सा फोर्स? अगर मैंने किसी बॉडी को इस प्रकार से डिस्प्लेस किया, लीनियर फोर्स लगाया, रैखिक बल कहते हैं, तो इनटू डिस्प्लेसमेंट करेंगे। अगर बॉडी में आपने ऐसा फोर्स लगाया है जो बॉडी को रोटेट कर रहा है, टॉर्क लगाया है, तो जब टाउ करेंगे तो डिस्प्लेसमेंट कौन सा लेंगे, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट लेंगे। तो हमें मान के चल रहे हैं कि अगर इस dipole को एक बहुत स्मॉल एंगल थीटा से घुमा दिया जाए, डी थीटा से, if dipole is rotated rotated through a small angle d theta, अगर एक स्मॉल एंगल डी थीटा से घुमा दिया जाए, देन वर्क डन, तो वर्क डन क्या होगा, dw is equal to, देखिए वर्क का फॉर्मूला आप चूंकि डी थीटा से कर रहे हैं तो आएगा टाउ इंटू डी थीटा, यानी PE sine theta into D theta. ये आपने टॉर्क किया, ये वर्क आपने निकाला। अब मान लेते हैं कि इसको थीटा वन से थीटा टू घुमा रहे हैं, पहले थीटा वन पे रखा हुआ था फिर थीटा टू से घुमा रहे हैं, तो if torque, if sorry if dipole is rotated from angle theta one to theta two, then total work done क्या होगा, total work done W is equal to, तो इसी dw को इंटीग्रेट कर दो और थीटा वन से थीटा टू के बीच में कर दो, बस इसका इंटीग्रल रख दीजिएगा, दैट इज योर आंसर। देखिए तो theta one to theta two, D W अभी आपने क्या निकाला है, P sine theta into D theta, P sine theta into D theta, P बाहर कर दो, साइन थीटा का इंटीग्रल माइनस कॉस थीटा होता है, माइनस कॉस थीटा, ये बायो वाले याद कर लेंगे, theta one two theta two, minus बाहर कर दो, पी, देखिए ध्यान से लिमिट रखने का तरीका क्या होता है, पहले अपर लिमिट रखी जाती है कॉस थीटा टू, फिर माइनस करके लोअर लिमिट रखी जाती है कॉस थीटा वन। अब माइनस को ऑपरेट कर दो तो W is equal to PE cos theta one minus cos theta two, ये आपका वर्क डन है in rotating a dipole in the electric field. ठीक है, अब यहां एक स्पेशल केस समझ लीजिएगा, स्पेशल केस यहां पर बहुत सारे बन सकते हैं। स्पेशल केस अगर हम मान लें कि पहले से dipole electric field के अंदर है, ये पैरेलल है, यानी अगर थीटा वन मान लें इनिशियली कितना है, जीरो है, यानी वो ऑलरेडी electric field के पैरेलल है, और थीटा टू को हम मान लें थीटा, तो कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन, और ये हो जाएगा कॉस थीटा, तो W का फॉर्मूला आएगा PE one minus cos theta, ये वर्क डन होगा। ठीक है, दूसरा स्पेशल केस आप ले सकते हैं, कि बहुत सारे केस हो सकते हैं, थीटा वन थीटा टू के अलग-अलग मान दिए जा सकते हैं, वैल्यू दी, दी जा सकती है। अगर मान लिया पहले ये परपेंडिकुलर रहा हो, उसकी कोई जरूरत नहीं है, जहां थीटा वन थीटा टू दिया होगा वहां रख करके वैल्यू आप निकाल लेंगे। तो ये हो गया आपका work done in rotating an electric dipole in an electric field. चाहो तो दूसरा केस रख लो, दूसरा केस इफ थीटा वन पहले 90 डिग्री था, यानी ये जो dipole है वो 90 डिग्री पे है इनिशियली, और बाद में थीटा टू हो गया थीटा, सो डब्ल्यू की वैल्यू क्या आएगी, PE cos 90 minus cos theta, cos 90 zero होता है तो माइनस पीई कॉस थीटा, तो ये डब्ल्यू आ जाएगा। तो इस प्रकार से आपको इनिशियल एंगल दिया होगा और फाइनल एंगल दिया होगा, और you can find the work done when you rotate the dipole in the external electric field E. ठीक है, अब आगे बात करते हैं, अगला टॉपिक है potential energy of dipole. ठीक है, potential energy क्या होती है? Work done. किसी dipole को इनफाइनाइट से electric field के अंदर लाने में जो वर्क करना पड़ता है उसको हम उसकी potential energy कहते हैं। ग्रेविटेशनल potential energy पढ़ी होगी आपने 11th में कि आप किसी बॉडी को इनफाइनाइट से अर्थ सरफेस में लाते थे तो वर्क होता था, या अर्थ सरफेस से इनफाइनाइट में ले जाते थे तो वर्क होता था। जब ले जाते थे तो वर्क करना पड़ता था, तो वर्क जो किया जाता है वो पॉजिटिव होता है, और जब लेके आते थे तो अर्थ ऑलरेडी उस बॉडी को अट्रैक्ट कर रही होती है, वर्क ऑब्टेन हो रहा होता है, तो वर्क निगेटिव होता है। तो अगला टॉपिक है potential energy of an electric dipole. Potential energy of an electric dipole in an electric field, in an electric field. किसी electric field के अंदर किसी electric dipole की potential energy क्या होती है, जरा समझने की कोशिश करिएगा। ये एक electric field है, यहां से यहां तक है, यहीं तक है, ध्यान रखिएगा। और कोई dipole आपके पास है माइनस क्यू प्लस क्यू, इसके बीच की दूरी टू एल है, ये कहां पर है? इनफाइनाइट में है। तो इनफाइनाइट से किसी dipole को electric field के अंदर अगर लाना है तो उसे लाने में जो वर्क आपको करना पड़ता है, that work is stored in the form of energy. देखिए कहीं भी आप वर्क करते हैं, अगेंस्ट में करें या फेवर में करें, तो वो वर्क उसमें एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाता है।
जैसे आप एक आप एक रबर बैंड ले लें, रबड़ को आपने खींचा तो आपने एक अगेंस्ट उसके मॉलिक्यूलर अरेंजमेंट के अगेंस्ट वर्क किया, यानी उसमें एनर्जी स्टोर हो गई। अब सामने वाले को आप बता रहे हो भैया इसमें एनर्जी स्टोर्ड है, वो नहीं मान रहा है, तो उस रबर बैंड को ले जाओ और उसके मुंह पे लगा के छोड़ दो, मालूम हो जाएगा उसको एनर्जी ट्रांसफर हो जाएगी, ठीक है। तो किसी dipole को electric field के अंदर लाने में जो वर्क करना पड़ता है, that work is stored in the form of energy, that energy known as the potential energy of electric dipole. जरा समझने की कोशिश करिएगा, ये dipole इंफिनिटी से चला रहा है, क्या ये electric field के अंदर है? नहीं है। जब electric field के अंदर है ही नहीं है तो उस पर कोई भी फोर्स नहीं लगेगा, उसे कोई वर्क नहीं करना पड़ेगा। अब जरा समझिएगा, जैसे ही ये dipole यहां पर आया, ये जरा dipole की पोजीशन समझिएगा, जैसे ही dipole यहां पे आया, यहां पे कौन सा चार्ज आ गया? निगेटिव। यहां कौन है? पॉजिटिव। अभी निगेटिव चार्ज electric field के अंदर एंट्री कर रहा है, लेकिन पॉजिटिव चार्ज एंट्री नहीं कर रहा है। तो अभी किसको वर्क करना पड़ेगा? केवल निगेटिव चार्ज को अंदर ले जाने में वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज अभी भी कहां पर है? Electric field के बाहर। तो आप कह सकते हैं कि जब किसी electric field के अंदर dipole एंट्री करता है तो ये निगेटिव चार्ज आ रहा, देखो ये निगेटिव टिप है, ये पॉजिटिव है। अभी ये निगेटिव electric field के अंदर आ रहा है, पॉजिटिव भी बाहर है, और जब पूरा ये अंदर आ जाएगा, पूरा dipole अंदर आ गया, यानी ये ए ये बी, ठीक, ये निगेटिव चार्ज ये पॉजिटिव चार्ज, बीच की दूरी टू एल। जरा समझिएगा, जब पूरा अंदर आ गया तो पॉजिटिव पे एक फोर्स लगेगा क्यू ई, जो electric field की डायरेक्शन में होगा, और निगेटिव पे एक फोर्स लगेगा क्यू ई, जो अपोजिट होगा। ये दोनों फोर्सेस एक दूसरे को बैलेंस कर देंगे। अगर ये इसको वर्क करना पड़ेगा तो इससे वर्क ऑब्टेन हो जाएगा, तो नेट वर्क कितना हो जाएगा? जीरो। यानी जब पूरा का पूरा dipole electric field के अंदर आ गया तो इसके बाद नेटवर्क जीरो है, कोई वर्क नहीं करना पड़ रहा है। एक को ऑब्टेन हो रहा है, एक को करना पड़ रहा है, नेट जीरो हो गया। लेकिन जिस समय ये एंट्री मार रहा था उस समय निगेटिव को आप एक्स्ट्रा डिस्टेंस कवर करनी पड़ी थी, तो वही वर्क आपको निकालना है। यानी नेट work डन जब निकालेंगे, नेट work डन तो क्या निकालेंगे? Force acting on the minus Q charge, force on minus Q into जो एडिशनल डिस्टेंस कवर करी है, additional distance covered by minus Q, क्योंकि जिसमें माइनस क्यू अंदर जा रहा था, फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा था, ये भाई साहब हंस रहे थे, इनको तो कोई समझ में आ नहीं रहा था, इसको काम करना पड़ रहा था, ठीक है। तो into additional distance additional distance covered by minus Q. समझ में आई बात? क्योंकि इसके बिल्कुल अंदर आने के बाद में नेट वर्क जीरो हो जाएगा। तो ये हो जाएगा माइनस क्यू ई, डायरेक्शन की वजह से हमने लिखा, इनटू डिस्टेंस कितनी कवर की, two L. Two Q L की वैल्यू क्या होती है, तो माइनस टू क्यू एल अलग कर दो इनटू ई, तो माइनस पी ई। तो ये वर्क हो गया और this work is stored in the form of energy. So potential energy of dipole, आप जरा समझिएगा dipole यहां पर रखा कैसे है, इस प्रकार से रखा है, parallel to the electric field, dipole parallel to the electric field, parallel to the electric field. तो इसको u मान लो और पैरेलल की वजह से आप मान लो zero, means it is making angle zero degree with electric field is equal to minus PE. तो ये पहला फार्मूला आपका हो गया, ठीक है। This is the condition. अच्छा, ये एक स्पेशल केस है, इस पर फोर्स इधर की ओर लग रहा था, इस पर फोर्स इधर लग रहा था, ये बिल्कुल आगे कहीं भी बैठ जाए इसके अंदर, अब नेट फोर्स जीरो हो जाएगा। तो इसको कहते हैं, it is known as, it is known as, इसको कहते हैं stable equilibrium, stable equilibrium, equilibrium, ठीक है। आप नेक्स्ट केस समझिएगा, यहां पर कुछ एक स्पेशल केस समझ लीजिएगा। अगर dipole को आपने क्या किया, इस electric field के अंदर आया और dipole को थीटा एंगल से घुमा दिया, if dipole is rotated, पहले कितना एंगल बना रहा था, zero, is rotated through angle theta in electric field, तब भी वर्क करना पड़ेगा। Then work done, work done कितना होगा, W1 हो जाएगा। कितना भी अभी थोड़ी देर पहले हमने प्रूव कराया है, P one minus cos theta. पहले आप इनफाइनाइट से अंदर लेकर के आए, आपने इतना वर्क किया माइनस पी, इसके बाद इसको इसमें घुमा दिया, आपने इतना वर्क किया, तो टोटल वर्क डन के कितना हो जाएगा, W plus W one. Then total work done, then total work done, total work done W dash मान लो, W plus W one, W कितना प्रूव किया है P, और W वन कितना किया आपने P one minus cos theta, इसको ब्रैकेट खोल दो तो आएगा माइनस पी कॉस थीटा, ये तो इस कंडीशन में जो potential energy होगी, तो potential energy at this condition, at this condition theta condition, U theta मान लीजिए माइनस पीई हो जाएगी। समझ में आ गया? तो ये आपका potential energy, ये स्पेशल केस तब लिखेंगे जब आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। जरा कुछ बातें समझ लेते हैं यहां पर। Minus P cos theta, sorry minus P cos theta, कुछ स्पेशल केसेस समझ लेते हैं, देखिए ध्यान से। स्पेशल केसेस, स्पेशल केसेस देखिए ध्यान से। ये electric field क्या चाहता है? electric field चाहता है कि ये el.Dipole जो है वो मेरी डायरेक्शन में रहे, प्लस इधर रहे माइनस इधर रहे, क्योंकि प्लस को इधर electric field सपोर्ट करता है और निगेटिव को उल्टा electric field सपोर्ट करता है, और ये इसी कंडीशन में है <coughs> तो इसको कहते हैं स्टेबल इक्विलिब्रियम, ठीक है, सीमांत संतुलन। पहला है अगर थीटा जीरो हो जाए जो कि electric field चाहता है, तो, तो यू कितना हो जाएगा minus PE, theta zero cos zero one हो जाता है। इसको कहते हैं स्टेबल इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम। और ये मिनिमम एनर्जी होती है, इसमें, इसमें एनर्जी कितनी होती है, मिनिमम एनर्जी होती है, क्योंकि electric field चाहता है कि आप इधर रहो, आप इधर रहो, और ऑलरेडी दोनों उसके हिसाब से हैं, तो काहे को डांटेगा electric field. भाई जैसे घर में कहा गया तुम इधर, तुम इधर जाओ, तुम इधर जाओ, मम्मी ने कहा तुम इस कमरे में रहो, तुम इस कमरे में रहो, आपस में बात मत करना, वो बहुत मारेंगे। तुम उस कमरे में हो, उस कमरे में कोई दिक्कत नहीं, तो मम्मी नहीं मारेंगी, मारेंगी नहीं मारेंगी। ये कैसा इक्विलिब्रियम में है, स्टेबल इक्विलिब्रियम में है। अब दूसरी बात, अगर थीटा 90 डिग्री हो जाए तो एनर्जी कितनी हो जाती है, जीरो। कॉस 90 वैल्यू क्या होती है, जीरो। अगर थीटा 180 हो जाए, जरा ध्यान से समझिएगा, थीटा 180 हो जाए, इसके में भी पैरेलल है, कोई दिक्कत नहीं है, ये इधर है और ये इधर है, ये भी पैरेलल है, तो यहां पर u कितना हो जाएगा, कॉस 180 माइनस वन, तो प्लस पी हो जाएगा। ये भी इक्विलिब्रियम है, लेकिन ये अनस्टेबल इक्विलिब्रियम है, unstable equilibrium, stable equilibrium, equilibrium, और इसमें मैक्सिमम एनर्जी होती है। जरा समझने की कोशिश करिए, क्लास में टीचर ने आपसे कहा कि आप वर्क कर लीजिए, वर्क दिखाओ, आपने वर्क दिखा दिया, वेरी गुड वेरी गुड, हाँ बैठ जाओ, वाह। कुछ आपसे टीचर बोलेगा नहीं बोलेगा, आराम से वो रिलैक्स पढ़ाता रहेगा, वो स्टेबल इक्विलिब्रियम है। आपसे हमने, आपको टीचर ने खड़ा किया, खड़े हो जाओ, खड़े हो गए, काम किया नहीं किया, क्यों नहीं किया, नहीं किया, नहीं करोगे नहीं करेंगे, बोले सिट डाउन, तब भी आप पे कोई फोर्स नहीं लगेगा। लेकिन दोनों के मन में क्या होगा, टीचर क्या सोचेगा स्टूडेंट के लिए कि उसको आने दो, प्रैक्टिकल बताएंगे इसको, तो वो भी इक्विलिब्रियम है, वो आपसे बोलेगा नहीं कुछ, आराम से आप बैठे रहिए, लेकिन वो अनस्टेबल होगा, उसके अंदर बिल्कुल तूफान मचा होगा और आपके अंदर भी होगा, जल्दी पीरियड खत्म हो, ये खोपड़ी खाए हमारी, ऐसा होता है ना, इसको कहते हैं अनस्टेबल इक्विलिब्रियम। लेकिन ये एग्जाम्पल बोर्ड में मत लिखना, ये समझने के लिए होता है। तो इस प्रकार से पोटेंशियल चैप्टर खत्म हुआ, हमने electric field बता दिया है, पूरा कंप्लीट हो गया है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हो गया। इसके बाद next day next topic. Okay, thank you.